मानिय अद्यक्जी आज मैं जम्मु कस्मिर पुनरगठन संसोधन विधेक दोजार तेईस और जम्मु कस्मिर आरक्षन संसोधन विधेक दोजार तेईस इस पर इस सदन में जो बहाश हुई है इसका जवाब देने के लिए मैं खड़ा हुई मुझे एक बात का आनन्द भी है वरे हमारी संसद्य प्राणालिका के लिए अच्छा भी है कि किसी ने इस बिल के तत्व का विरोध नहीं किया है इस बिल के हार्द का विरोध नहीं किया मानेवा लगबग छे गंटा चर्चा चली और कॉंग्रेस के स्री अमर सिंग से लेकर अधिर रंदन जी तक 29 वक्ताओं ने अपने अपने तरीके से विचार व्यक्त किये मगर बिल के उद्देशों के साथ बाइन राज सभी ने सहमती जेक लिए यह मैं सभी का धन्यवाद करना माँ जाता हूँ मानिय अध्यक जी मैं जो बिल लेकर आया हूँ जो विध्यक लेकर इस महानसदर की सहमती प्राप्त करने के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ वो बिल सत्तर सालों से जिनों को अन्याय हुआ है जो अपमानीत हुए और जिनकी अन्देखी की गई है वो सभी लोगों को न्याय दिलाने का बिल है उनको अधिकार दिलाने का है मानने दिख्जी ये बिल किसी भी समाज में जो डिप्राइव लोग होते हैं उनको आगे बढ़ाना चाहिए भारतिय सम्विदान की मूल भावना है परन्तु उसके साथ साथ इसका सन्मान न कम हो इस तरह से आगे बढ़ाना चाहिए अधिकार देना और अधिकार सन्मान के साथ देना दोनों में बड़ा फर्क है इसलिए कमजोर और वन्चित वर्ग के जगे अन्य पिछड़ा वर्ग ये नामकरण बहुत महत्वपून है ये दोनों चीजों को धेर सारे प्रतिपक्स के सदस्यों ने अलग-अलग तरीके से थोड़ा कम आखने की प्रयास भी किया किसी ने कहा कि पहले से ये हो रहा था किसी ने कहा कि सिर्फ नाम बदल रहा है मैं इन सभी को कहना चाहता हूँ कि अगर हमें पिछड़ा वर्ग के लोगों के पती जरा भी सम्वीदना है तो नाम के साथ उनका सन्मान जुड़ा है वो जरूर बहुता है नाम के साथ सन्मान जुड़ा है वो वो ही लोग देख पाते हैं जो उनका उतकर्स अपने भाई समझ कर अपने से पीछे रह गए भाई समझ कर सम्वीदना के साथ उन्गली पकड़ कर आगे बढ़ाना चाहते हैं वो लोग इसका नाम नहीं समझ सकते जो इसका वाट बेंक के नाते उपयोग करकर अच्छे लच्छेदार भासंड देकर रादनीती में वोट प्राप्त करने का जरिया और साधन समझते हैं नरेंद्र मोदी जी ऐसे नेता हैं जो स्वयम एक गरीब से गरीब गर में जन्म लेकर अध्य देश के प्रधान मंत्री बने हैं वो पिछड इनके आगे बढ़ाने की बात होती है तब कई बार तो मानने वर मदद की जगे सन्मान के माइने बड़े होते हैं मदद से ज़्यादा व्यक्ति का सन्मान उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस को उसके आत्मविश्वास को और उसके गवरव को सन्मानीत करता है बढ़ाता है जो उ इसलिए कह रहा हूं कि धेर सारे सदस्यों के भाषण मेंने सुने भी है पड़े भी है मेरी चेंबर में ये भाव सिर्फ नाम बदलने से क्या होता है वो समझाने के लिए मैं कह रहा हूं मानेवर आज जो बिल लेकर आया हूंगे बिल के बारे में मैं थोड़ी प्रुष्ट भूमी भी बताना चाहता हूं जमु कस्मीर में हम सब जानते हैं जब महराजा हरी सिंग जी ने भारतिय संग के साथ इनके विलाई का नेड़े किया उस वक्त से लेकर अब तक कई सारे उताओ चड़ाओ कुए असी के दसक के बाद आतंकवाद का एक दौर भी आया और वो बड़ा भयावहद रस्य था पिडियों से सद्यों से जो लोग अपनी भूमी पर रहते थे अपना देश समझ कर रहते थे अपनी जन्व भूमी समझ कर रहते थे वो मुल समेथ उखड गए और किसी ने इनकी कैर नहीं करे इनकी चिंता भी नहीं करे ना इसको रोकने का प्रयास किया और कई बार तो मानेवर रोकने की जिन्द की जिम्मेदारी थी वो इंगलैंड में वेकेशन कर रहे हैं मैं नाम देना नहीं चाहता और फिर कहते हमने कुर्बानी दिनी आपकी कुर्बानी आँख मातों पर अगर दी है तो मगर सटीक काम और सटीक उपाय और सटी के साथ वोट बेंक की इरादनिती के बगेर उस वक्त उसको आतंकवाद को उक्ता हुआ खतम करते तो आज उनको अपना प्रदेश छोड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती ना मुझे दिल लेकर आत्सदन के सामने आना पड़ती मानेवर जब विस्तापीत हुए तब देश के अन्ने हिसों में अपने ही देश में सरणार्थी बर्णकरूं को जाना पड़ती दिल्ली बैंगलूर इंदाबाद चेन नहीं नहीं जाने कहां कहां गए लगबग लगबग वर्तमान के आकड़ों के अनुसार 46,631 परिवार और 157,967 लोग अपने ही देश में विस्तापीत हुए और इस तरह से विस्तापीत हुए कि उनकी जड़े ही अपने खुद के देश से अपने खुद के प्रदेश से अपने खुद के वतन से उखड कर रहे गई यह बिल उनको अधिकार देने का है यह बिल उनको प्रतिनी जीपर देने का है मनेवर कस्मीर के लिए एक प्रकार से तीन युद्ध हुए 47 में पाकिस्तान ने कबालियों के नाम से आक्रमन किया इसमें लगबग लगबग 31,789 परिवार पाक अधिकृत जम्मु कस्मीर से जम्मु कस्मीर में विस्तापीत हुए इन में से 26,319 परिवार जम्मु कस्मीर में और 5,400 साहिट परिवार देजभर में फैल के वह पाकिस्तान के हमले के सिकार्थ इसके अत्रिक 1965 और 1971 में भी युद हुए उसमें और 10,065 परिवार विस्तापीत हुए और कूल मिलाकर 48, 65 और 71 ये तीनों युद्धों में मान्यवर 41,844 परिवार विस्तापीत हुए ये विस्तापीतों किसीटी के बारे में मैं बात में बात करता हूँ परंटु ये बिल है वो उनको अधिकार देने का बिल है ये बिल उनको प्रतिनी इद्दिक तो देने का देने आज वो लोग ऐसी स्थिती में नहीं हैं कि वो चुनाव लड़कर वहां की एसेमली में बैट पाए जो कहते हैं क्या हुआ धरातिंसो से कहा हुआ पांच और छे अगस्त पांच और छे अगस्त 2019 में यह हुआ कि इनकी सालों से न सुनने वाली आवाज नरेंद्र मोदी जी न 2019 का कुछ लोगों को जूते में पड़े कंकरती तरह खटकता है उनको मैं बताना चाहता हूँ इसी बिल का हिस्सा था नियाईक डी लिमिटेशन यह एक सब्द नहीं है दो सब्द जोड़कर बनाए क्योंकि पहले जो डी लिमिटेशन हुआ था वो इस तरह से था एक कॉंस सिटंसी का हिस्टा पंदरा किलोमेटर दूर है क्यों कि मुझे चुनाओ जितना है इस तरह से लिमिटेशन हुआ है यह दिली मिटेशन के सामने मैंने जान बूझ कर एज ली जिस्लेटर नियाईक डी दिखा था वो आज मैंसे बनते गहां है डी लिमिटेशन कमिशन डी लिमेटेशन और डी मार्केटेट एसेमली एक लोक्तंत्र का मूल जन प्रतिनिदी को चुनने की इकाई तही करने की प्रक्रिया है एसेमली जो बनती है वहीं से बत्दाता अपना प्रतिनिदीरी विदान स अगर डी लिमिटेशन की प्रक्रिया ही पवित्र नहीं है तो लोकतंत्र कभी पवित्र नहीं रह सकता मानने वर इसलिए इस बिल के अंदर हमने व्यवस्ता करी थी कि डी लिमिटेशन न्याइक डी लिमिटेशन फिर से किया जाएगा और सभी की सुनवाई हुई Delimitation Commission जम्मू कस्मीर में सब जगे पे गया अंतिम जिले से लेकर पहले जिले तक सब जगे गुमे कई समुदायों कई समुदायों के प्रतिमिद्यों ने इनको आविदन पत्र दिये थे पाक उक्उपाई कस्मीर से आय हुए लोगों ने भी दिये थे और कस्मीर घाटी से भाग कर जम्मू में सरन लेने वाले लोगों ने और कस्मीर घाटी से भाग कर देश बर में फैले हुए कस्मीरियों ने भी आविदन दिये थे कि हमारा प्रतिनी द्यत्वा का कोई डील इमिटेशन कमिशन संग्यान ले और मुझे आनंद है मानेवर कि डील इमिटेशन कमिशन ने इसका संग्यान लिया भारत के इलेक्शन कमिशनर ने विधान सभा में दो सिटे कस्मीरी विस्तापीतों के लिए नामंकरन की जा सके और एक सिट और ना धिक्रुत अक्यूपेशन जो हमारे कस्मीर का हिस्चा पकिस्तान करकर बैठा है वहां से विश्टापित लोगों में से एक विक्ति को नॉमिनेट करना पड़े ये इसका हाथ अब इसमें क्या है पहले भी मिलता था ना पहले नहीं मिलता था पहले सिर्फ जरूरत लगे तो प्रतिनितितों नहों तो महिलाओं को दो सिट दी चाले हमने तीन सिटे और एपोइंट करने की डिल मिटिशन कमिशन की जो सिफारी से उसको बिल में परिवर्त करकर कानूनी जामा पहना कर आज मैं इस महान सदन के सामने उपस्तित हुआ जो गाटी से विस्तापित हुए है और एक सिट पाक अक्यूपई जम्मू कस्मीर के विस्तापित व्यक्तियों के लिए नामिप की जाएगी इसमें से एक महिला होना जरूरी है इस प्रकार का एक कानूनी सुधार लेकर आज मैं यहां पर हुआ है दिल लिमिटेशन कमिशन के लिए भी सिटों का आरुक्षन की विवस्ता करे है नई जो स्कीम बनी है उसमें जमू में पहले 37 सिटे थी यह भी नियाय का सवाल है जमू में पहले 37 सिटे थी अब 43 हुई है कस्मीर में पहले 46 थी अब 47 हुई है और पाक अक्यूपाई कस्मीर की 24 सिटे क्योंकि वो हमारा है हमने रिजर्व रखी है मान्यवर 24 सिटों को सभी इस तरह से पहले 107 सिटे जम्मु कस्मिर विदान सभा में थी अब 114 सिटे हुए हैं पहले दो नॉमिनेटर मेंबर हुआ करते थे अब 5 नॉमिनेटर मेंबर मान्यवर इसमें होंगे जम्मु कस्मिर के कानून के हिसाब से दो महिलाओं को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है और धारा पंदर के अनुसार किया जाता है और अब इसमें कस्मिरी प्रवाशियों में से दो जिसमें से एक महिला और पाक उक्यूपाई कस्मिर से एक नामांकन किया जाएगा मानेवर इसलिए संभव हुआ है कि 5 और 6 अगस्त को इत्यासिक बिल नरेंद्र भाई ने कैबिनेट में पारीत किया और इस सदन ने इसको परमिशन दी इसको माननेता दी और धारा 370 चली दे इसी का हिस्सा था ये डी लिमिटेशन कमिशन मानेवर सुरक्षा का परिदृष्य मैं इस पर बार में बाद में बात करूँगा धेर सारे सदस्यों ने इसकी चिंता भी व्यत की है मैं भी चिंतित हूँ परन्तु क्या हुआ है वो बताना ये मेरा फर्ज है क्योंकि एक और से रेकोर्ड पर चीज़े आ गई है तो मुझे जवाब तो जरूर उसका देना पड़ेगा और आज जो धारा तिनसो सत्तर हटने के बाद क्या विकास हुआ आतंकवाद तो अब भी चल रहा है कस्मीरियत का कितना नुक्षान हुआ इस सारी चीजों के जवाब मैं बहुत डिटेल मनेवर दूंगा और ये दोनों जो संसो सदन आने वाले दिनों में इतियास इस सदन के इस प्रयास को और सदन के आशिरवात को हर कस्मीरी जो प्रताड़ी थे वो याद रखेगा हर कस्मीरी जो पिछड़ा है और यादरकेगा कि नरेंदर मोधी सरकारने 70-70 साल से दर-दर की ठोकरे खाने वाले भटकते हुए अपने ही देश के भाईयों बेनों को न्याय दिलाने के लिए उनको दो सीटे का रिजर्वे संदिया और अपना देश छोड़ कर पाक उक्क्यूपाही कस्मीर से यहां सरनाथ ही बने हुए लोगों को रिजर्वे संदिया और जो डिप्राइव थे उनको कमजोर लोग ऐसे अपमानित करने वाले सब्द की जगे पीछ़़ा वर्ग का समवेधानिक सब्द इनके लिए रखकर आर दिल लगभग लगभग आई कि इन्होंने क्या कहा कई थादस्यों ने पुछा कि क्या हुआ है विस्तापितों के लिए क्या हुआ है एती जर्वेस देने से क्या होगा और जर्वेसन देने से उनकी आवाज कस्मीर की विधानसभा में गुंजेगी और फिर कोई एसिस्टिती करना जाएगा तो नहीं रोकेंगे वो क्योंकि उनकी आवाज वहाँ मानेवर इसके अलावे 5675 कस्मीरी विस्ताफित परिवार आज रोचकार पैकेज का फाइदा उठा रहे हैं ऐसे करमचारियों के लिए 6000 फ्लेट बनाने का प्रोजेक्ट था जो नहीं समाप्त हुआ 14 से सुरू हुआ मगर अब राष्ट्रपती सासन डालने के बाद लगबग लगबग 880 फ्लेट्स बन गए हैं और उनको हैंडोवर करने की प्रक्रिया चालू इनकी ओनलाइन सिकायत लेकर इसके निवारं का पोर और एक बहुत महत्वपून कानौन जो लोग कहते हैं मैं कस्मीर के जो सांसत बैटे हैं उनको विशेश रूप से कहना चाहता हूं क्या हुआ क्या हुआ जो कहते हैं इनको बताना चाहता हूं माने वर जब आतंकबाद चालू हुआ निसाना बना कर सबको भगाना शुरू हुआ गड़ियाली आंसू बहाने वाले तो मैंने बहुत देखे हैं अच्छे तरीके से सांतोना देने वाले मैंने बहुत निता देखे हैं मगर नरेंद्र मोदी एक मात्र व्यक्ति ऐसा है जिन्नोंने इनके आंसू साथ अर्थ में पोचने का काम मानेवर उनकी पीड़ा का हम कलपना नहीं कर सकते जो करोड़ो रूपय का प्रॉपर्टी वहाँ छोड़कर जान बचाने के लिए कहीं बेंगलूर कहीं अमदाबाद कहीं दिल्ली कहीं जम्मू में जाकर कैम्प में रहे हैं अपने स्तर से बहुत नीचे जीवन जी रहे है इनकी पीड़ा की कलपना हम नहीं कर सकते बाकी के देश के हिस्से में रहकर मगर जब वहाँ से भागा भागे वो करोड़ो रूपय की संपती किसी ने कबजा ली कबजा लेने के बाद कहा कि अब तुझे कुछ नहीं मिलेगा मैं जो देता हूँ वो ले लो औने पोने दाम में करोड़ो रूपय की संपती एक प्रकार से छीन ली गई और प्रसासन चुप चाप बैठा चुप चाप बैठा कोई कदम नहीं उठाए और मानेवर हमने इसक प्रस्पैक्टिव फैक्ट से उनको वापिस लेने का काम भारतिय जनता पाटी की नरिंदर में भी साथ कुछते हैं क्या हुआ था वो भी बताया और अब क्या हुआ वो भी बताया है और बहुत बोले हो धाइर्य रखना सुनने का आज जरा धाइर्य रखकर सुनना और मेरा निवेदन है जितने बैठे कमी बैठे हैं चले न जाए मान्यवर अधिवास प्रमान पत्र लगबग एक पॉइंट छे लाक लोगों को अधिवास प्रमान पत्र दिने का काम ये भारतिय जनता प परिवार में 13,000 रुपया कैश्ट डॉल दिया जाता है इन लोगों प्रती व्यक्ति 9 किलो चावल 2 किलो आटा और 1 किलो मासिक चीनी देने का काम हमारी सरकार करती है मानने और पाक अक्टुपाई कस्मीर से जो लोग आये थे उनको एक मुस्त साड़े पांच लाक रूपय एक साथ देने का काम ये नरेंद्र में जो लोग कहते थे कि क्या हुआ आप तो मुल से ही कटे हो साब मुल के साथ संपर्की नहीं कैसे मालूम पड़ेगा बढ़लाव क्या हुआ इंग्लेंड में वेकेशन करकर जमुक कस्मीर के बढ़लाव का अनुबव नहीं कर सकते हुआ मानेवर हमने आपको नहीं कह रहा हूँ दादा बेट जाएगे आप कहा कस्मीरी हो मानेवर एक बेकवर्ड क्लास कमिशन बनाए गया बहुत सहभागीता के अप्रोच बेकवर्ड कास कमिशन ने लिया ही दारकों के साथ कई दोर का बैठक्के किया 198 प्रतिनीदी मंडल और 16,000 लोगों को की सुनवाई हुई 750 दिन ये प्रक्रिया चली सभी 20 डिस्ट्रिक में जाकर ये सुनवाई की गई और लगबग लगबग 26,000 से ज्यादा पोस्ट में मिली हुई लिखीत अरजियों को भी संग्यान में ले लिया गया और जम्मु कस्मी आरक्षन अधिनियम इसके अंदर सुधार करने का अभी जो आया है उसमें से एक मूल तत्त्तों बाकी के दो बिल तो सब्सक्राइब लेकर आयेंगे मगर अभी एक तत्तवता फिरपार किया है बड़लाव किया है जो मसुली साब कहते थे कि पहले भी था हाथ था पहले था प्रण्तु कमजोर व्यर्ग करकर कमजोर वर्गों के लिए था इसकी जगे समवेदानिक नाम अन्यप्छडा वर्ग देकर उनका सदमान करणे का काम भरिंडर मोदि यहाżenia Congress के धे सारे मित्र बेकवर्ड क्लास करते हैं कुछ नेता होते हैं जिनको हाथ में कुछ लिख कर पकड़ा लो तो छे महेंने नया कागदना तब वो ही बोलते रहे वो ही बोलते बैकवर्ड क्लासिक भाई पहले आपका इतियास तो देखो मानिवर मैं इतियासिक सत्य के साथ सदन के अंदर स्टेटमेंट करने में चिज़क नहीं रहा हूं कि बैकवर्ड क्लास का सबसे बड़ा विरोध और नास को रोकने का काम कोई एक पार्टी नहीं किया है तो Congress Party में आज मैं पुछना चाहता हूं सदन की पवित्र सदन के अंदर खड़े रहकर पिछला वर्ग आयोग को सतर साल से समवेधानिक मान्यता नहीं दी जाती थी क्यों नहीं दी जाती थी क्यों उनको इस अन्मान नहीं मिलता था जबकि समवेधान का मेंडेट मगर नहीं दिया गया नरेंद्र मोदी जी ने इसको समवेधानिक मान्यता दे लिए तो मैं आज पूछना चाहता हूं इस काका साहिब कालेकर कमिशन का रिपोर्ट रोक कर रखा वो जवाब होना चाहिए देश की जनता को मालूम पढ़ना चाहिए मंडल कमिशन के रिपोर्ट तक जब तक वो सत्ता के बाहर नहीं गए नहीं गए तब तक लागू नहीं हुआ और बाद में लागू हुआ भी तो वि बैकवर्ड क्लास की बात करें कभी भी Central Admissions स्कीम के अंदर बैकवर्ड क्लास को Reservation देने का काम Congress party ने कभी भी नहीं किया केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी के मेत्रितों में भारती जन्ता पाटी ने किया सेमिक स्कुलों में भी दिया मानेवर अब आप इनको बिठा दीजिए मानेवर अब तक डिप्राइव लोगों की बात करते हैं अब तक EWS इकोनोमी का डूप से पिछडे लोगों को आरक्षन देने की बात कभी नहीं सोची गई पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने अनारक्षित जाकियों के गरीब बच्टों को बस प्रकिसत रिजर्वेशन देने का काम और मानेवर आज ये नामकरण में भिन्नता से क्या होता है इ इनको मालूम नहीं है मानो मेरी मा का नाम कुसुम है मैं उसको कुसुम बोलता हूं और मा कहता हूं दोनों को बीच में कितना अंतर है वो मा यह नहीं समत्रेपाइब यह भासा का सुधार नहीं है एक कंसेप्ट का सुजार है नजर्ये का सुजाव है और देखने के ग्रफिकॉन का सुजाव है जो नरेंद्र मोधी सर्कार परूद अरे यार अधिरंजन मैं एक बात कहता था कि एक नेता लिखा हुआ पढ़ते ही रहे पढ़ते तुम भी वो स्क्रिप्ट पढ़ने लगे यार ऐसा मत करो यार अधिरंजन जी ऐसा मत करिया आप मानने है विपक्स के नेता है मैं जरा भी पढ़ते हैं अरे आपके बारे मैं नहीं बोल रहे वे मानने वर में इनको बताना चाहता हूं आज काल करते करते मेरे 32 साल किसी न खिसी सदर में हो गए मैंने आज तक कभी पढ़ा हुँ। बोलता हूं मेरे हाथ में जो कागज होता है आंकडों और तथ्यों को रिफेर करने के लिए होता है क्योंकि मैं जिम्मेदारी के साथ यहां पर दो मान्यवर प्लीज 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 मान्यवर ये विधायक ये विधायक नरेंद्र मोदी जी सरकार ने देश के प्रदानमंतिर नरेंद्र मोदी जी ने देश में लाए हुए सैंकडो सकारात्मक और परिवर्तन कारी प्रगति सिल्प परिवर्तनों की कड़ी में एक और मोती जोडने का काम ये विदहे करेगा और इसलिए मैं आज इस सदन के आशिरवाद मागने आया हूँ मनेवर कुछ सदस्यों ने बात के अंदर दादा धैरिया से सुनना पड़ेगा अंत में बताऊंगा अंत में बताऊंगा तब तक आप तोके बगर बैठे आए मनेवर कुछ कानूनी और समविदानिक मुद्दे खड़े करें पहले एक मॉरल बात लाए कि इस कानून के अंदर आप एमेंडमेंड लेकर आये हो वो कानून ही कौर्ट के सामने चैलेंज हूँ है मस्चुदी साब तो हाई कौर्ट के जज रहे विद्वान नयायदीश रहे है अधिवक्ता अच्छे ही होंगे तभी तो जज बने होंगे मैं उनको कहना चाहता हूं दारा 370 भी काफी साल तक चैलेंज में रही क्यों नहीं रोका उसको जब चैलेंज में थी तो धारा 370 को क्यों नहीं रोका गया और आज आपको कानुन की मर्यादा याद आ रही है फिर भी मैं सपश्टता करना चाहता हूं आपकी ही पिटीशन है अपिटीशनर हो इस पर श्टे मांगा गया था श्टे पर बहस हुई नया दीसों ने सुनवाई करका श्टे देने से इंकार किया स्टे देने से इंकार किया मैं बहुत responsibility के साथ यहां बोल रहा हूँ कोई stay नहीं है कोई stay नहीं है कहा कि हम समाथ करें के admit किया जो admit फुद ही होता है कि नहीं नहीं admit होने से कुछ नहीं होता stay करना पड़ता है order में stay करना मानेवर जब तक आप तो जाज रहे सब उपर वाले से तो डरिये फायरूक साब से इतना मत डरिये मानेवर मानेवर पीटीशन admit होने से को डराता नहीं फिर भी डरते हैं बोलिए आप लोगों को काम है इसका जवाब में आपके बात दूँगा नहीं दे सकते हैं नियमों के अनुसा मनेवर मानेवर जब कोई भी पीटीशन सुपरिम कॉर्ट के सामने जाता है अगर सुपरिम कॉर्ट उसको stay नहीं देता है तो तब-तक यथास्तिती बनती है और यथास्तिती यह है कि राष्ट्रपती महोदय ने इसको कानून को बनाने का काम पूर्ण कर दिया है यह यथास्तिती है इसके लिए मैं इसके अंदर एमेंडमेंट लेकर किसी भी समय पर आ सकता है और यह जो है मानेवर मानेवर उसके बाद कहा गया मनिश्तिवारी जी के द्वारा कि अनूचे तीन में कहीं अनूचे तीन में कहीं पर भी यूटी का प्रावदान नहीं है अब मैं मानेवर कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए बहुत बड़ी बात माने सदस्य नहीं करी है मैं अनूचे तीन इस सदन पर पढ़ना चाहता हूं नए राज्यों का राज्यक्षित्र अलग करने अथ्वा दो या अधिक राज्यों को या राज्यों के भागों को मिला कर अथ्वा किसी राज्यक्षित्र को कि इसी राज्य के भाग के साथ मिलाकर नए राज्य का निर्मान देश की संसत कर पाएगी। अब उन्होंने कहा यूटी नहीं है। यूटी का इसमें प्रोविजन नहीं मगर साहद उन्होंने पूरा पढ़ा नहीं या जान बूचकर आगे उन्होंने सदन को बताया नहीं इसी के नीचे आटिकल 3 के नीचे ही पस्ट्री करन के हैं इस अनुछे के खंड का सेड़ में जिसमें सारी चीजे आता है राज्य के अ सब्सक्राप हो जाता है तो इनको मैं मनिज जी को थोड़ा स्पष्टता करना चाहता हूं कि इतना बड़ा ग्यार कानूनी काम कम से कम नरेंद्र मोधी सरकार नहीं कर सकती यह कोई इंदिरा गांधी की सरकार नहीं है जो इस प्रकार के कानून लेकर आए अभी बैस नहीं हो सकती बाद में आपको सवाल में बाद में आपको मौका दूंगा क्वेस्टन का भी बैठ जाई है मैं बाद में आपको अब कर देखे मनीजी मैं प्रस्थन ले सकता हूं मैं महोदय को अभी कहता हूं बाद में मनीजी का प्रस्थन चल यह भी नियमों के अंदर है मान्यवर बाद में उन्होंने कहा कि अनुचे तिनके परंटुक को निलम्बित करके राष्ट्रपती सासन डाला क्योंकि यह प्री डिजाइन था मान्यवर मेरे पास लीष्ट है अन्दरपतेश में राष्ट्रपती सासन 1973 में डाला हम नहीं थे कॉंग्रेस की सरकार थी परंटुक निलम्बित किया गया था अरुनाचल में डाला गया परंटुक निलम्बित 81 में अन्दरपतेश में उनकी सरकार परंटुक निलम्बित किया था 1990 में परंटुक निलम्बित किया था बिहार 1969 कॉंग्रेस सरकार परंटुक निलम्बित किया था 72 परंटुक निलंबीत किया था, 1977 परंटुक निलंबीत किया था, 69 बिहार, फिर गोवा 1990 परंटुक निलंबीत था, 1990 निलंबीत था, 1990 निलंबीत था, मानने वार मैंने कहा उनको मैं जवाब सवाल पूछने दूंगा वो क्यों इतने विचलित हो रहे के प्रेजिदेंशल नोटिफेकेशन की लांगवज अलग है मैं आपको अभी डिमांस्ट्रेट करता हूँ मैं अभी बढ़के सुनाता हूँ मैं अभी बढ़के सुनाता हूँ इस पर है कि अनुचे टीन के परंटु को जिसमें एसेमली का पावर यहां पर आता है इसको निलंबित किया गया है यह नहीं एक लिमिटेड क्वेस्टन पर हमें कहां यह बाती खड़ी होती है कि नो मान्य अध्यक्जी मुझे संदक्षन दीजिए ऐसे नहीं हो सकता बील का जवाब आपका रिकोर्ड भी नहीं जा रहा है इसे मानिगरमंती जी मान्य वर आप प्लीज मुझे व्यावस्ता दीजिए ऐसे फिल का जवाब नहीं दिया जा सकता एसे महत्वपूर्पूर्ण एक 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 निट नो मानिए मैंने आपको का आपको सवाल पूशने का मोका दूं मानिवर डेर सारे सदस्यों ने जम्मु कस्मीर में आतंक वाद की चिंता का जिक्र पेठे अच्छी बाते चिंता हो रहे होनी भी चाहिए सभी को होनी चाहिए उन्होंने सिधा सिधा इसको आर्टिकल 370 को निरस्त कमें से जोड़ा उन्होंने क्या क्या हुआ अभी आतंक वाद चल रहा है उन्हों क्या क्या हुआ अभी कुछ दिन पहले से अना के कुछ जवान सहीद हो गए ओफिसर जवान सहीद हो गए कुछ गटनाएं भी हो गए मानेवर किसी ने किसी ने भी नहीं कहा था कि आर्टिकल 370 जाने के बाद कस्मीर में आतंकवाद समाप्त हो दाएगा कना सुनिया ना सुनिये अरे वई सुनो ना मैंने कहा था आतंकवाद का मूल आर्टिकल 370 के कारण खड़ा हुआ अलगावाद की भावना है आर्टिकल 370 जाने से अलगावाद में बहुत बमी आने वाली है और इसके कारण आतंकवादी भावनाओं में कमी आई रेकोर्ड की बात है अब मैं बताता हूं कि 1994 से 2004 कि इसमें सासन पर मैं नहीं जा रहा हूं कालखंड बोल रहा हूं कई सासन आया है टोटल आतंकवाद की कूट घटनाएं 40,174 हुए चोटी चोटी घटनाएं भी है कुछ बड़ी भी है 2004 से 14 मनमोन सिंग सोनिया जी के सासन का समझ आतंकवाद की घटनाएं 7,217 हुए और नरेंद्र मोधी सरकार में 14 से 23 तक सिर्फ 2000 हुई 70 परसंड की कमी आई है और मैं थोड़ा और एक्स्प्लेइन करना मांगता हूं कि यह जो 2197 है इसमें से एक घटना का जिक्रे 65 प्रतिसद घटना है पूलिस की की गई कारवाही के कारण अकर हुई मतलब कोई जगे पे सुचना मिलती है कि आतांगवादी छिपा है पूलिस इस पर हमला करती है तो भी वो आतांगवादी मुटभेड मानी जाती है इस प्रकार के 70 परसंट कमी आई है 2004 से 14 में और 14 से 23 में नागरिकों के मृत्यू के अंदर 72 परसंट की कमी आई है और सिक्यूरिटी फोर्सिस के मृत्यू के अंदर 69 परतिसत की कमी नरेंद्र मोधी सरकार में इसलिए मैं कहता हूँ मैं ठीक ही कहता था अलगावाद की भावना का मूल उसका उद्बवत स्थान आर्टिकल 370 है वो जाएगा अलगावाद की भावना भी ओवर अप पिरिएड ऑप टाइम खतम होगी और अतंकवाद और कल पत्राव की बात करते हैं मैंने दो साल लिये हैं साथ 2010 चब्वी सो चौपन पत्राव की घटनाई हुई थी 2010 में 2023 में जीरो एक भी पत्राव बात की जाएगा ओर्गेनाईज हड़ता जो कॉल देकर पाकिस्तान से कॉल देते थे इनके आका और कस्मीर की वेली और जम बंध हो जाते थे 132 ओर्गेनाईज हड़ताले हुई थी 2023 में एक भी हड़ताल नहीं एक भी बंध मान्यवर पत्राव में नागरिकों की मृत्यू 2010 में 112 हुई थी 2023 में क्यूंकि पत्रावी नहीं हुआ है नो इंजड नो डेत मान्यवर सिक्यूरिटी फोर्सिस पत्राव के कारण 6,235 हुए थे इंजड सिक्यूरिटी फोर्सिस और इस बार क्योंकि पत्रावी नहीं हुआ है जीरो इंजड है क्या बढ़ला हुआ है इनको मैं कहता हूँ क्या बढ़ला हुआ है अरे इसी सदन में रहकर सारी मरियादाय तोड़कर अगर धारा 370 खतम हुई तो खून की नद्या बह जाएगी कहते थे खून की नद्या छोड़ो कंकर चलाने की हिम्मत नहीं है किसी की इस तरह की व्यवस्ता भाज़की प्रिता पाज़कर अर्मानेवर सीज फायर के वायूलेशन की घटना दोजार दर्श में एक साल में सत्तर दोजार तेहिस में दो घूसपैट दोजार दस में चार्शो निवासी दोजार तेहिस में सिर्फ अर्तालीस आतंकवादी मारे गए 112 मारे गए थे कुल मिला कर एवरेज निकाल दे तो 278 आतंकवादी मारे गए हमानेवर वापीस लोट गए पहले 18 वापीस लोटे थे अब 281 वापीस लोट गए है पाकिस्तान मानेवर और वो ऐसे ही नहीं हुआ है जम्मु कस्मीर की लोगों की सुरक्सा और इनके जीवन की कॉलिटी सुधारने के लिए नरेंद्र मोदी जी के नित्रुत में भादपास सरकार ने अथा परिश्रम किया है मानेवर गुरु मंत्रा ले हर मा यहाँ पर सिक्यूरिटी रिव्यू करता हूँ और हर तीन मा में मैं वहाँ जाकर सिक्यूरिटी रिव्यू करता हूँ माननेवर एक zero terror plan बनायागा है जिसको हमने implementation मन लाया है तीन साल से वो plan action में है मुझे पूरा भरोसा है माननेवर कि 24 के बाद फिर से मोदी जी आने वाले है 26 आते आते zero terror plan 100% implement होगा माननेवर इसके साथ साथ complete area domination का plan बनाया है वो भी 2026 तक समाप्थ हो जाएगा और पहले सिर्फ टेररिस्टों को मारते थे हमने इसकी ecosystem को खतम किया है इसके साथ साथ terror finance पर ecosystem को खतम करने के लिए case किये NIA ने 32 case किये जिसमें कुछ पार्टियां बड़ा अरन ये रुदन कर रही है हाई तोबा कर रही है क्यूं केस हो रहे है क्यूंके इसलिए case हो रहे है कि पाकिस्तान से पैसा आ रहा है ये permitted नहीं है ये नरेंद्र मोधी सरकार है ये नहीं सरकार है ना ये द्वारा 32 case हुए एसा ये द्वारा 51 case हुए 83 case टेरर फंडिंग और फाइनांस के हुए हैं लगबग लगबग दो सो उन्टीस एरेश्ट हुए हैं एक सो पचास करोड की मुल्य की सतावन प्रॉपर्टी को सीज करकर निलामी के लिए कौट के सामने दस्तावे दुपर्वा की पिए और 134 बैंक एकाउंट सील किये जिसमें 122 करोड रुपया सीज हुआ है और साड़े 5 करोड रुपया कैस हुए और मानेवर कहते थे क्या फरक पड़ा है अब्दुल्ला साब बैठे थे अब्दुला साब आप जब मुख्यमंत्री पर वालूम ही नहीं है जम्मु कस्मिर में थियेटर नहीं चलते थे धारा सिनेमा धारा 370 खतम होने के बाद 2021 में जम्मु कस्मिर में पहला थियेटर शुरू हुआ 30 साल के बाद क्या परिवर्तन हुआ है पूछते ही इसले मैं कह रहा हूं कि यह परिवर्तन हुआ है स्रीनगर में एक मल्टिफ्लेक्स बना पुल्वाना पुल्वामा सोपिया बारा मुला हंदवाडा चार नहीं थियेटर कुले स्वा से अधिक फिल्मों की सुटिंग पिर से शुरू हो गई जो फारुक साब ने अंटिम देखा होगा बाद में नहीं देखा होगा किसी ने अब सुटिंग शुरू हो गई है और लगबग लगबग सो मुवी थियेटरों के लिए बैंक लौन के प्रस्ताव आज बैंक में पेंडिकेटर है थियेटर खोलने की स्थिती नहीं थी क्यों बन करने पड़े थे मुझे बताओ ना ऐसा तो है नहीं कि जमुकस में कोई थियेटर पिच्चर देखना नहीं चाहता है आराम से देखे जाते थे मगर बन करने पड़े थे मानेवर लगबग लगबग कहते थे कि क्या हुआ था कि 370 खतम करना पड है 45,000 लोगों की मृत्य हुई है और मैं बानता हूँ यह 45,000 लोगों की मृत्य की जिम्विदार यह धारा 370 थी है जो नरेंद्र मोदी ने उखाड़ कर ठेंक हुआ थे मानेवर धेर सारे धेर सारे परिवर्ट जो पूछते हैं क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ मैं इसका जवाब देने के लिए खड़ा हूँ मानेवर जम्मु कस्मीर और लडाक को पहले एक अलग संविधान अलग ध्वज और एक जमाने में अलग राजदानी दो-दो राजदानिया हुआ करती थी स्यामा प्रसाद मुकर जीज ने जिस देश के लिए जान दी थी कुछ सदस्यों ने इसको पॉलिटिकल नारा काहा, ये पॉलिटिकल नारा नहीं है, ये देश की इच्छा थे किस देश में दो संविधान नहो, दो प्रदानमंत्री नहों और दो जड़े नहों देश का שब्लती को निसान एक ही होना चाहिए एक ही निसान के तलेप देश है और कुछ सदस्यों ने कहा हमसे वादा किया गया था हमसे वादा किया गया था वादा किस से किया था अंग्रेजों ने जो स्कीम बनाई थी आजादी के वक्त कॉंग्रेस ने जिस स्कीम को अप्रू किया उसमें पूरा अधिकार महराजा का था देश भर में कहीं तो पब्लिक को नहीं पुछा गया क्यों जम्मु कस्मरी में पुछना और मैं वादे की भी बात करता हूँ चलो मान लेते हैं मैरे समभिदान निर्माताओं ने वादा किया था मगर आप आधादूरा पढ़ते हो इसके लिए कन्फूजन होता है इसके अंदर अर्टिकल 370 के अंदर उपर टेंपरररी प्रोविजन लिखा गया था टेंपरररी का मतलब क्या होता है आज इवान अधिकार हो गया नाजी कपका जाना चाहिए था हिम्मत नहीं थी नरेंद्र मोधी जी ने हिम्मत करी और धार्या 370 को सभाप कोई वादा खिला भी नहीं है एक स्पिरीट जो सम्विदान का था कि आर्टिकल 370 टेंपरररी है ये टेंपरररी का दिन ही नहीं आता था मोधी जीने पांच अगस्त को वो दिन ला दिया और टेंपरररी था वो चला दिया मानेवर पहली बार कस्मिरी डोगरी हिंदी और अंग्रेजी और उर्दु को राज्य की अधिकारिक भासाय बनाई मानेवर राइट टू एज्यूकेशन एक पहली बार उसकी चर्चा होगी तब बताओंगा बैट जाएए बुमी अधिग्रहन और मुवावजे का कानून फॉरेस्ट राइट एक एस्सी एस्टी प्रिवेंशन एट्रोसिटी एक विशल ब्लोवर प्रोटेक्शन एक जोवेनल जस्टिस एक और अल्प संख्यक आयुक अधिनियम 1992 यह रोक कर रखे थे वो अब लागू हो गए एसेमली वहां की छे साल की बना कर रखी थी अब वो भी पांच साल की हो गए और बड़े बदलाव हुए मनेवर मैं आज कहना चाहता हूँ हम भी गए थे लाल चौक पर तिरंगाल फैराने के लिए रोक दिया था मोदी जी और हमारे उस वक्त के द्यक्स मूली मनोर जी एक भी घर ऐसा निल था जहां बड़ेंगा नख है मनेवर यह बदला हुआ है अद लाल चौक में सारे धर्म के त्योहारों को रंग चंग के साथ मनाया जाता है और सारे धर्म के लोग पाटिसिपेट करते हैं बंदारन समिधान की स्पिरीट को अब नीचे उतारागा है य उनको जवाब देना चाहता हूं मनेवर मैं उनको जवाब देना चाहता हूं जब आर्टिकल 370 गया उसके पहले जी सडिपी एक लाग करोर था सिर्फ एक लाग करोर आज 2,27,927 करोर जी सडिपी तो पांच साल में डबल रोजगारी धेर सारी बढ़ी पहले 94 डिगरी कॉल और दो एम्स सबसे पहला राज्य ऐसा है जहां दो एम्स दिये गए वो हमारा जमू कस्मीर Medical college पहले चार थे 70 साल में साथ नए Medical college बनाये गए 15 नर्सिस college बनाये गए Medical सिट 500 थी अब नई 800 सिटे जोडने का काम आटिकल 370 जाने के बाद हुआ है 367 पीजी की सिटे थी उसमें नई 367 सिटे जोडने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है और लगबग लगबग मिड़े मिल 6 लाख लोगों को मिलता था अब 9 लाख 13 लोगों को मानेवर मिल मिलता है ग्रदान मंत्री घाम सड़क योदना की एवरेज 158 किलो मिटर थी अब 8,068 किलो मिटर प्रती साल हो गई क्या हुआ है जो पूष्टे इनको मैं बताता हूं मैं देता हूं जाब मैं देता हूं जाब मानेवर स्मार्ट सिटी मिशन पहले था ही नहीं अब 173 काम हुए है प्रदान मंत्री आवास योदना में 75-70 साल में 24,000 गर दिये गए थे ये 5 साल में एक लाग पैतालीस हजार लोगों को घर देने का काम नरेंद्रमोदी सर्कार क्या थे 5 साल में 44 पीडियोंने 7,82 लोगों को पिनने का पानी पहुचा चुके थे अब नए 13 लाग परिवारों को पिने का पानी पहुचाने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है और लगबग लगबग 47 जन अउसदी केंद्रे थे इसकी जगे 227 जन अउसदी केंद्रों पर आज सस्ती दवाईयां वहाँ पर 5 साल में बिल रहे मन्नेवर स्पोर्ट्स में युवाओ की भागीदारी 2 लाग से बढ़कर 60 लाग तक पहुँची है क्योंकि अब फिल हो सकते हैं मन्नेवर पैंशन के लाभार्थी में 6 लाग से 10 लाग तक पहुँचे हैं इस सारा परिवर्तन केवल और केवल नरेंद्र मोधी सरकार ने आर्टिकल 370 जाने के बाद किया है और जो राष्ट्रपति साशन को क्रिटिसाइज करते हैं उनको मैं बताता हूं हम दादा आप कई बार बंगाल में पहुंच जाते हूं या बैठे हूं 370 के कारण आतंकवाद घडाय है आतंकवाद जाने के कारण कम होने के कारण वहां अच्छा वातावन हुआ है इसी के कारण ये सब डेवलप्मेंट हुआ है वरना आयम न होता है नायम सोता कुछ न होता है आप नहीं समझ पाओगे जब हमारा सरकार बंगाल में आएगा वातावन सुद्रेगा और विकास होगा तब मालूम पड़ेगा कि क्या परिवर्त हुआ मानने वर प्रेम चंद्रण जी ने यहां से किसी सदस्य ने कहा एक सब्दप्रवयुक पर बहुत बड़ी आपत्ति के मैं वो सब्दप्रवय की अनुमोधन करने के लिए आज मेरी बात कहना चालता हुँ मैं वो सब्दप्रवयुक को support करना चालता वो सब्दप्रवयुक था नहरुवियन blender नहरु के समय में जो blender हुआ था उसके कारण कस्मीर को भुगत ना पड़ा मैं मान्यवर इस सदन में खड़ा रहकर आपके आशन के सामने जिम्मेदारी के साथ क्याता हूं कि दो बड़ी गलतियां जो पंडी जवालाल नहरू के प्रधानमंत्रिक काल में हुई उनके लिए गए नेनयों से हुई इसके कारण सालों तक कस्मिने सहन करना पड़ा एक सब से बड़ी गलतिया जभ हमारी सहना जीत रही थि जीत रही थी पंजाब का एरिया आते ही सीजँफायर कर दिया और पाक उक्क्युपाई कस्मीर का जन्म हुआ अगर सीसफार तीन दिन लेट होता तो पाक उक्क्युपाई कस्मीर अध्भारत का विश्चा एक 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 चर्चा में करेंगे उस दिन बैठ जाओ माने वर्द और दूसरा किसी का किसी का अपमार निकरें संदर्द बता रहे होता है तो आपको कैसे मालूम हुआ इस वक्त का माने वार अभी तो एक ही का है दूसरा को सुने मेरा जन्मा नहीं हुआ था अजादी कि लगाई का तुम पहां से अरे तो मानने गरम अंती जी ने एक प्लीट प्लीच दादा मानने गरम अंती जी ने ओपिशल स्टेट्मेंट दे देए है कि आजादी की लड़ाई के समय का पूरा स्टेट्मेंट कोल में दे दे देंगे बेट सुनो आप बता दो साब इनको एक बार दूसरी गलती दूसरा विस संदर बोल कर दया गलती नी संदर फोरी मानने वर एक ही घलती बताने से इतना तिल मिला गया है मैं तो सिर्फ नहीं ऐसा नहीं है मैं सिर्फ दो ही बताना चाहता हूं एक पूरा कस्मीर जीते बगर सीसफायर कर लिया और दूसरा यूएन के अंदर हमारे मसले को ले जाने की बहुत बड़ी घलती थे मानने वर मैं एक कोट अनकोट पड़ना चाहता हूं मैंने बहुत सावधानी से आपके द्वारा उठाये गए बिंडूओ को देख़ा एक पत्र का हिस्सा है मैंने बहुत सावधानी से आपके द्वारा उठाए गए विंडूों को दिखा है लेकिन मुझे डर है कि मेरे विचार आपके युनाइटेड नेशन के अनुभव के बाद मैं इस निश्कर्श पर पहुँचा हूँ कि वहां से कुछ संतोस जनक नतीजे की उम्मीद नहीं की जा सकती मुझे यह एक अच्छा फैसला लगा इंटू ब्रेकेट सीसफायर मुझे यह एक अच्छा फैसला लगा लेकिन इस मसले को ठीक से नहीं निप्टा गया हम सीसफायर और पर और विचार करके कुछ बहतर मार्ग निकाल सकते थे मुझे लगता है कि भूटकाल में हमसे द्वारा की गई गलती है इसमें आपती है नहीं कर सकते है स्वयम जवाला नहरू ने कहा है अब मुझे क्या कह रहा है नहरू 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 ने स्वयम का है मैं रेफरेंस भी दे देता हूं नहरू मेमोरियल मुजियम एंड लैबरेरी जवाला नहरू कलेक्शन जे एन एसजी 143 के अंदर स्वयम जवाला नहरू का सेख अब्दुला जी को लिखा हुआ पत् कुजिया का मसला नहीं है विएक अब्दुला नहीं है मानने वाड़ मानने वाड़ मानेवर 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 अनुवद होरा है नहीं हो रहा है अंदर व्यूत मों हपस्ति ukrader मानेये मैं तो नहीरो जी का कोट पड़ रहा हुं क्यों घूञाय मुझे पर मुझे पर घूजंगर मुझे पर घूowa मेरी तो समझ में नहीं आता है मानेवार एक खांखा मुझे पर गुस्से हो रहे हैं मैंने जो पड़ा है वो नहरूजी ने स्वयम सेख अब्दुला जी को लिखा हुआ है और गुस्से होना है तो जवाला नहरूजी पर उनको होना चाहिए वेठे व कि क्या हो रहा है इदर क्या है एदर क्या अप्रीठे एद जैण पेट इसे हैं आप भी वेठ एद आप भी वेठ एदे आप भी वेठ एद जहरा निपत पर ते राजा बोले गों शी बोले गाव निपतने पिर उनकम इंवानमत देना जो कि अवेमिस्टर थे यह बैस लिए अपRISफ Joint पूरिति تौर्णिम्त गडय प्लेज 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 पीछे से सीजे मेंबर के रहे आपको प्लेज बेट जाएए आप आप ने बोल लिया था प्लीज अरे आपने कोट किया है बैटो आप ये मान्यवर उस वक्त जब युएन में मामला भेदना था तब भी नेनाई बहुत आननफानन में लिया गया मामले को संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुचित 35 की जगे 51 के तहद ले जाना चाहिए था मेरा तो मते ले जाना ही नहीं चाहिए मगर ले जाना था तो 51 के तहद ले जाना चाहिए था इसकी जगे 35 पर ले गए वो भी कई लोगों ने रेकोर्ड पर सला देने के बावजूद भी नीनाई कर दिया गया कि अनुचित 35 के तहद ले जाए और कुछ लोगों को मेरी भासा मैं क्या कर सकता हूं मैं तो इस देश की भासा बोलता हूं मतलब इस देश की भासा तमिल भी है हिंदी भी है बंगाली भी है मराठी भी है तेलगू भी है कंणर भी है तो गुजराती भी कोई बोल सकता है आप तमिल में भी बोल सकते हो मगर मैं हिंदी में बोलता हूं आप अनुवा ध्यान से स जुटे नहीं हो मैंने जो कुछ पड़ा वो जवालाल नेहरू जी ने लिखा है और नेहरू जी ने उसको थोड़ा कम कर कर किया है कि ये मेरी मिष्टेक थी मिष्टेक नहीं थी ब्लंडर था इस अज इसकी पार्णी जमीं चली गई इस मेज की इतनी भूमी चली गई वो ब्लंडर था अइतियासी ब्लंडर था मान्य वर बाणने सदेश ए यह शब्दों की व्याथा को समझो प्लीज नॉए प्लीज नॉए प्लीज नॉए प्लीज नॉए बेटा है मानने वर आपी तो आपने कहादा नहीं बेठेंगे नहीं बेठेंगे डिअली, अजरी, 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 अजरी. कि औave औ भुटारा हसे सब्सक्राअ, cognitive दुटी 사 कि औat लुटारा निए! लुटारा निए औत भुटारा निए, मोरी मनुट Rise up above, लुटार निएनी आट माइक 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 आप बोले और एक खेत्र में ब्लंडर का शब्द का प्रयोग किया गया है वो भी जवाला नेरू जी के खेत्र में हमालेट ब्लंडर इसके बारे में भी घ्रेमंध्र जी थोड़ी बात बोल शक्त départ ब्लंडर से ऐसा है मानेवर मैं माने सदस्य को कहनी चाहता हूं माने सभ्यस्री को कहनी चाहता हूं खाली ब्लंडर से इतना नाराज है हिमालियन बोलता तो इस्तिफा दे Communist अ कि कि मानने वर मानने वर मुझे अभी एक हमारी ट्रेजरी बेंच में बैठे हुए सदस्य ने कहा मेरे साथी मंत्री ने कहा कमीद भाई उन्होंने सुबह बताया था आपको कि ये चले जाएंगे आप पहले से कहते थे मुझे कोई बताया ने मेरे इसी बात की तो अब दे भी छोड़ करते हैं इसलिए मुझे यहां तक विश्वास था कि पिछड़ा वर्ग को सन्मान देने की बात में कॉंग्रेस वॉट दे ही नहीं सकती देने की ना उनको परमिसन है ना उनको मेंडेट है ना उनको इच्छा है इसलिए वो चलोगी मानेवार प्रदानमंत्री जिने 2014 में 80,000 करोड की लागत से 63 परियोदना जे अब तक 70 साल तक कस्मीर को इगनौर किया गया और समगरता से कस्मीर के विकास के लिए बीजली, इंफ्रास्ट्रक्टर के प्रोजेक्ट, इरिगेशन, एज्यूकेशन, मेडिकल सुईदाय, इस सभी चीजों को समाहीत करत हुई, 73 परियोदना 80,000 करोड की लागत से बनाई, इसमें लगबग लगबग 9 परियोदना 21,000 करोड की लगदाकी थी, जो अब अलग यूटी में चली गई, परनतु जम्मी कस्मीर की बात करें, तो 32 परियोदना 58,477 करोड की लगबग पुली हो गई है, और 58,000 करोड में से 45,800 करोड रूपय क्या है, यह मैं बताता हूँ, यह कह रहे है कि क्या हुआ है, इसके लिए, मैं कुछ योदनाओं का नाम भी जरूर पढ़ना चाहूंगा, 5000 मेगावट के लख्स रक्कर 24,287 करोड की 642 मेगावट की कीरू हाइडरो परियोदना, क्वार हाइडरो परियोदना 540 मेगावट 5000 करोड रचले हाइडरोै परियोदना 5200 करोड अच सो पचास मेगावट, 8,112 करोड़ की 1000 MW की सोपाद दल दूल हैड्रो परियोदना सावलकोट हैड्रो परियोदना 1856 MW की 2300 करोड़ की और सापूर-कंडी-بांध-सिंचाई और विगली परियोदना 2700 करोड़ की सिर्ख जल विद्यूत के अंदर इतना सारा पैसा ये 10 साल के अंदर इंवेस्ट हुआ है और पहली बार 100 उर्जा 1600 मेगरावट की प्राप्त करने के लिए भी प्रोजेक्ट वहाँ पर डाला गया है 38 घ्रीट सेशनों का निर्मान हुआ 467 किलोमीटर नई ट्रांस्मीशन की लाइने बिछाई गई 266 उप स्टेशनों को बनायागा और 11,000 सरकीट किलोमीटर की ह्ट और लोट ल्टी लाइनों को बिछाने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है सिंचाई का जहां सवाल है 62 करोड की रावी नहर योदना पूरी कल लिगी 45 करोड का टसर चलन तीन त्राल सिंचाई योदना का पूरा किया गया जेलम और साहिक नदियों के बाड प्रबंदन के लिए 399 करोड के तीसरे चरण का काम पूरा हो गया 1632 करोड का दूसरे चरण का काम चल रहा है और चरण एक का काम पूरा होकर 38,800 कुषक से बढ़कर 41,000 कुषक की परिवहन की क्षमता आज परिवहन कर रही है साहपुर कंडी बान परियोगना भी पूरी हो गई है जम्मू प्रांत की प्रमुक नहरों से तीन पिडियों से गाद नहीं निकाली गई थी 69 दिन में ही राष्ट्रपति सासन लगने के बाद गाद निकालने का काम 70 साल के बाद पुरा हुआ है रेल नेटवर का विष्टार हुआ है 3127 करोड रूप्य की अनुमानित लागत से 8.45 करोड की लंबी दी वीन ट्यूब काजी कुन बनीहाल सुरंग का निर्मान हो गया है और लगबग लगबग 8000 किलोमीटर नए रोड ग्रामेन सबक लगना के बना है जम्मु कस्मीर के 10 सिल्पो जी आई टैग मिला दोडा का गुच्छी मस्रूम भी जी आई टैग मिला आरेस पूरा के बासमती चावल को जैवीक प्रमान पत्र जारी किया गया और समग्र कुसी विकास के लिए 5013 करोड की योधना की गया पूरे देश में सिर्फ गरीब व्यक्तियों को पांच लाग तक का स्वास्त का पूरा खर्चा सरकार उठाती है साब पूरे देश में सिर्फ गरीबों का उठाती है जम्मु कस्मीर में सभी व्यक्तियों का पांच लाग तक का पूरा खर्चा आज सरकार उठाती है हमने बहुत रूजिटा के साथ बहुत समवेदन सिल्टा के साथ जम्मिक कस्मीर को समालने का कहा है जो लोग कह रहे थे क्या हुआ भारतिय जन्ता पार्टी का सासन आने के बाद अन्तिम परियतक 14 लाग थे अब 2022-23 में दो करोड परियतक ओने है जम्मिक कस्मीर को और जून म तक चुन 23 तक एक करोड समाप्थ हो गाया है मुझे विशवास है कि दो करोड का भाजपाग सरकार नरेंड्रमोदी सरक सरकार का रेकोर्ड नरेंड्रमोदी सरकार ही आतित्य पारंपरिखो और अनुभव में मनोरंजन और रोमांच दुनों हो इस प्रकार का एक परियटक स्तल आज बना है होमस्ट्रे की निती बनी है फिल्म की निती बनी है हाउस बोट के लिए भी एक पॉलिसी बनाने का काम क्या रहा है जमू रोपे परियोधना 75 करोर खर् ली गई है और मैंने फिर से आफ फारुक साब आये इसलिए फिर से कहना चाहता हूं कि पूरे देश भर में गरीबों को ही पांच लाख रुपिया का स्वास्त का पूरा खर्चा नरेंद्र मोधी सरकार उठाती है जम्मू कस्मिर में सभी लोगों का पांच लाख दन्यवा अरे राजा एक ट्वाली कम्मूनिकेशन का नहीं है यार कस्मिर का है जाहे को खड़े हो जादे हुआ यार रिफ्यूजें टू टेक इट विकॉस देशे हमें पैसा वा इसकी तरफ देखे मेर्बानी कर देए मानने वार बैठिये दादा आपके जाने के बाद एक मान्य सदस्या खड़े हुए उन्हों न क्या इसके लिए ब्लंडर ने हिमालियन ब्लंडर भी सब्दों पर खड़ किया गया मान्यवर अंत में अंत में जो बील लेकर आया हूँ अंत में मैं जो बील लेकर आया हूँ वो सालों से जो वंचित थे अधिकारों से वंचित थे अपना देश अपना परदेश अपना घर अपनी भूमी अपनी जायदा चोड़ कर अपने ही देशव में निराश्रित हो गए जिनका देशी छूट गया अन्य पिष्रावर्ग से सन्मानित करने का यह बील है मैं अत्य सदन से निवेदन करना चाहता हूँ कि मेरी पाटी का आप जरूर विरोत करिये प्रधान मंत्री जी की नीतियों का भी करिए, मेरा व्यक्तिगत तोरपर भी करिए, मगरे बील का उद्देश बहुत पवीत्र है, कम से कम पिछडा वर्ग के लोग और हमारे विस्तापी थे, उनकी वर्द देखते हुए आप समर्थन करिए और इसको सरवानू मत सिपादे। कि अजय की वर्दाद बहुत्पवादा जेखते हुए झाल्वार को तोरप समर्वादा वोग वर्देश सक्टिगतर है, मता बाला के लिए राजके जेएू येतियों के लिएका।